नमस्ते, प्रणाम। मैं meenaxi jain स्वागत करती हूँ आपका चैनल meenaxi jain पर। इस वीडियो में हम जानेंगे यूक्रेन के पड़ोसी देश कौन-कौन से हैं, यूक्रेन से सीमा साझा करने वाले देशों के बारे में, और क्योंकि यूक्रेन ussr सोवियत संघ, सोवियत यूनियन का हिस्सा भी रहा, तो कुछ जानकारी सोवियत संघ के गठन एवं विघटन से रिलेटेड भी देखते चलें। तो यूक्रेन देश 1991 से पहले ussr का हिस्सा था। ussr जिसे शॉर्ट में सोवियत यूनियन, सोवियत संघ भी कहा जाता है, और ussr यानी union of Soviet socialist republic, Soviet Samajwadi गणतंत्रों का संघ। ये ussr संवैधानिक रूप से 15 स्वशासित गणतंत्रों का संघ था, लेकिन वास्तव में पूरे देश के प्रशासन और अर्थव्यवस्था पर केंद्रीय सरकार का कड़ा नियंत्रण था। और ये ussr देश 1922, 1922 से 1991, 1991 तक अस्तित्व में रहा। इस सोवियत संघ, सोवियत यूनियन के स्थापना की शुरुआत 1917 की रूस की क्रांति के साथ शुरू हुई। रूस की क्रांति, रशियन रेवोल्यूशन कब हुआ? तो 1917, 1917 में प्रथम विश्व युद्ध के दौरान, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर 1914 टू 1918, 1914 से 1918 के बीच हुआ। और इसी अवधि के दौरान 1917 में रूसी क्रांति हुई, रशियन रिवॉल्यूशन, जिसमें सत्तारूढ़ जार सम्राट को पद से हटने पर मजबूर किया गया। जार निकोलस सेकेंड, जार सम्राट निकोलस द्वितीय को पद से हटने पर मजबूर किया गया रूसी क्रांति के समय। और एक महत्वपूर्ण क्वेश्चन, इस रूसी क्रांति के जनक कौन थे? Who was the father of this Russian revolution? तो व्लादिमीर लेनिन, पूरा नाम व्लादिमीर इलियच उल्यानोव। और इस रूसी क्रांति द्वारा राजशाही को उखाड़ फेंकने के बाद रूस में एक बहुपक्षीय गृह युद्ध शुरू हो गया, रशियन सिविल वॉर। और युद्धरत गुटों में दो मुख्य गुट, रेड आर्मी और व्हाइट आर्मी शामिल थी। रेड आर्मी ने लेनिन, व्लादिमीर लेनिन की बोल्शेविक सरकार के लिए लड़ाई लड़ी। Vladimir Lenin the father of Russian revolution, रूसी क्रांति के जनक, उनकी सरकार बोल्शेविक के लिए रेड आर्मी ने लड़ाई लड़ी। और ये रूसी गृह युद्ध रेड आर्मी की जीत, बोल्शेविकों की जीत और सोवियत संघ की स्थापना के साथ समाप्त हुआ। 1922 से ussr की स्थापना हुई। 1922 में सोवियत संघ की स्थापना हुई और 1923 तक रूसी गृह युद्ध पूरी तरह समाप्त हो गया। और फिर इस ussr सोवियत संघ का 1991 की क्रिसमस की रात यानी 25 दिसंबर 1991 की रात ussr का विघटन हो गया। इसीलिए सोवियत संघ का विघटन कब हुआ? तो 26 दिसंबर 1991। और फिर विश्व के मानचित्र पर ये 15 स्वतंत्र देश उभरे, उन्हीं में से एक देश ये यूक्रेन था। और अब हम जल्दी से इस ussr सोवियत यूनियन में सम्मिलित 15 देश कौन-कौन से थे मैप पर देख लेते हैं। तो रूस, Estonia, Latvia, Lithuania, Belarus, Ukraine, Moldova, Georgia, Armenia, Azerbaijan, Turkmenistan, Uzbekistan, Tajikistan, Kyrgyzstan और कजाकिस्तान। और अगर आप ये सोच रहे हैं कि इस मैप पर इन देशों के बीच में ये वाइट पार्ट क्या है, तो ये कोई देश नहीं है, ये सब वाटर बॉडीज़ हैं। ये एस्टोनिया के ऊपर ये फिनलैंड की खाड़ी है और ये यूक्रेन के पास ये काला सागर, ब्लैक सी है और ये कजाकिस्तान और अजरबैजान के मध्य कैस्पियन सी, कैस्पियन सागर है, जो क्षेत्रफल के हिसाब से विश्व की सबसे बड़ी झील है। Largest lake of the world in terms of surface area. ये इंपॉर्टेंट लेक है, इसीलिए ये कैस्पियन सी से कौन से देशों की सीमा लगती है देख लेते हैं। तो ये पांच देश जिनकी सीमा कैस्पियन सागर से लगती है वो ये है रूस, कजाकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, दक्षिण की तरफ ये ईरान और पश्चिम में अजरबैजान। ये कैस्पियन सी विश्व की सबसे बड़ी झील है क्षेत्रफल के आधार पर। और अगर पूछा जाए कि which is deepest lake in the world, विश्व की सबसे गहरी झील कौन सी है, तो बैकाल झील, बैकॉल लेक, जो यहाँ रूस में ही स्थित है, साइबेरिया रूस में। और अब देख लेते हैं मैप पर यूक्रेन के पड़ोसी देश कौन-कौन से हैं, यानी यूक्रेन की सीमा किन-किन देशों से लगती है। तो ये मैप पर यूक्रेन आप देख सकते हैं। ये मैप यूक्रेन का 1991, 1991 से 2014 तक, 2014 तक का मैप है। 2014 के बाद यूक्रेन का एक्चुअल मैप ये है। ये यूक्रेन के दक्षिण में क्रीमिया क्षेत्र है, यहाँ पर 2014 में रूस ने कब्जा कर लिया और उसके बाद फिर 2014 में ही डोनेत्स्क और लुहांस्क के कुछ क्षेत्रों को आज़ाद घोषित कर रूस समर्थित अलगाववादियों ने स्वतंत्र देश घोषित कर दिया। और अभी 24 फरवरी 2022 को रूस ने यूक्रेन पर आक्रमण कर युद्ध का आगाज कर दिया, जो अभी चल रहा है। और इस रूस यूक्रेन युद्ध विराम के बाद और उसके बाद की शांति वार्ता के बाद यूक्रेन का अस्तित्व क्या होगा, ये तो युद्ध के बाद जानने का विषय है। युद्ध में एक न्यूक्लियर पावर प्लांट चर्चा में आया, चेरनोबिल न्यूक्लियर पावर प्लांट, वो यूक्रेन के मैप पर ये यहाँ पर स्थित है। और इस युद्ध के समय यूक्रेन के राष्ट्रपति Volodymyr Zelensky, president of Ukraine Volodymyr Zelensky और रूस के राष्ट्रपति Vladimir Putin. President of Russia Vladimir Putin. क्षेत्रफल के आधार पर यूक्रेन यूरोप महाद्वीप का दूसरा बड़ा देश है, रूस के बाद। और रूस यूरोप और एशिया दो महाद्वीपों में स्थित है। वहीं यूक्रेन पूरी तरह से यूरोप महाद्वीप में ही स्थित है। यूक्रेन की सीमा सात देशों से लगती है, जैसा आप मैप में देख पा रहे हैं। ये सात देश रूस, बेलारूस, ये यहाँ पोलैंड, फिर स्लोवाकिया, हंगरी, रोमानिया, मोल्डोवा और वाटर बॉडीज काला सागर, Black Sea, Sea of Azov, Azov सागर। तो यूक्रेन की सीमा सात देशों से लगती है, रूस, बेलारूस, पोलैंड, स्लोवाकिया, हंगरी, रोमानिया और मोल्डोवा, और काला सागर और अजोव सागर से लगती है। और अब यूक्रेन और उसके साथ पड़ोसी देशों की राजधानी और उनकी राष्ट्रीय ध्वज देख लेते हैं। तो सबसे पहले यूक्रेन की राजधानी कीव, और ये है यूक्रेन का राष्ट्रीय ध्वज। और यूक्रेन की मुद्रा करेंसी है रिविनिया, यूक्रेनियाई रिविनिया। और अब यूक्रेन के पड़ोसी देशों की राजधानी और उनकी नेशनल फ्लैग, राष्ट्रीय ध्वज देख लेते हैं। तो सबसे पहले रूस की राजधानी मास्को, और ये है रूस का नेशनल फ्लैग। और रूस की करेंसी रूबेल, रशियन रूबेल, रूसी रूबल। और ये बेलारूस की राजधानी मिन्स्क, और ये है बेलारूस का राष्ट्रीय ध्वज। और ये पोलैंड की राजधानी कैपिटल है वॉर्सो। और एक महत्वपूर्ण फैक्ट इस पोलैंड से रिलेटेड ये है कि द्वितीय विश्व युद्ध, सेकेंड वर्ल्ड वॉर की शुरुआत 1 सितंबर उन्नीस सौ उनचालीस को नाजी जर्मनी, जर्मनी द्वारा पोलैंड पर आक्रमण के साथ आधिकारिक तौर पर शुरू हुआ था। द्वितीय विश्व युद्ध जर्मनी के पोलैंड पर आक्रमण के साथ शुरू हुआ था 1 सितंबर उन्नीस सौ उनचालीस को। On September 1, 1939, the German army under Adolf Hitler launched an invasion of Poland that triggered the start of World War Second. और ये है पोलैंड का राष्ट्रीय ध्वज, नेशनल फ्लैग। और अब स्लोवाकिया की कैपिटल ब्रातिस्लावा, ब्रेटिस्लावा, और ये है स्लोवाकिया का नेशनल फ्लैग, राष्ट्रीय ध्वज। और ये हंगरी की राजधानी बुडापेस्ट, और ये है हंगरी का राष्ट्रीय ध्वज, नेशनल फ्लैग। रोमानिया की राजधानी बुखारेस्ट या बुखारेस्ट, और ये है रोमानिया का national flag, vertical tricolour blue, yellow और रेड। और ये मोल्डोवा की राजधानी है चिसीनाउ, और ये मोल्डोवा का राष्ट्रीय ध्वज जो रोमानिया के नेशनल फ्लैग जैसा ही है, सिर्फ उस फ्लैग के सेंटर बार में मोल्डोवा का राजकीय प्रतीक राज चिन्ह लगा दिया जाए तो ये मोल्डोवा का राष्ट्रीय ध्वज बन जाएगा। वीडियो में दी जानकारी के आधार पर पूछे गए इन प्रश्नों के उत्तर कमेंट में दे दें, और वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें, और वीडियो के बारे में आपके जो भी विचार हो, अच्छे या बुरे, कमेंट में लिखकर जरूर भेजें।
और अगर आप चैनल पर नए हैं या अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें। मेरी एक सब्सक्राइबर पूछ रही थी कि मैंने आपका चैनल सब्सक्राइब किया है फिर भी मुझे नोटिफिकेशन क्यों नहीं आता, तो हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन तुरंत पाने के लिए आप सब्सक्राइब करके उसके पास जो घंटी दिखेगी उस पर क्लिक कर ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दें ताकि हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक तुरंत पहुंच जाए। Thank you so much and all the very best.